अब जो हम टॉपिक डिसकस करने जा रहे हैं उसका नाम है डिस्ट्रक्शन आफ अरित्थ्रो साइट्स ठीक है या फिर डेथ आफ अरित्रो साइट्स डेथ आफ आफ आर बीसी जैसे ही RBC के 120 days की life जो है वो पूरी होती है उसके बाद RBC का breakdown होता है ठीक है? breakdown जो हो रहा है और breakdown को बोल रहे है hemolysis ठीक है जी? hemolysis इसको बोला जाता है ओके? जो की phagocytic जो की हमारा जो hemolysis है phagocytic reticulo ठीक है कौन से cells कर रहे है phagocytic यानि की phagocytosis करने वाले phagocytic reticulo reticulo endothelial reticulo endothelial cells जो है ये कर रहे है hemolysis reticulo endothelial cells ये जो cells है ये सपलीन कहां कहां पर पाए जाते हैं ये cells ये cells पाए जाते हैं हमारे सपलीन एंड लिवर ठीक है सपलीन और लिवर में जो है RBC की death जो है हो रही है जैसे जैसे RBC की age होती है ठीक है RBC की age है कितनी age पड़ी थी हमने that is okay 120 days तो हमने देखा कि RBC की जो age है that is 120 days और जैसे ही इनकी age होती है 120 days RBC की जो हमारी membrane है cell wall है वो क्या हो जाती है RBC की cell membrane fragile हो जाती है fragile का मतलब है बहुत ही जल्दी तूटने वाला breakdown होने वाला fragile membrane जो है वो हो जाती है और जिसके कारण इसका हीमोलाइसिस होने का chance जो है वो बढ़ जाता है हीमोलाइसिस होने का chance है बढ़ जाता है ओके जैसे ही RBC तूटता है जैसे ही RBC तूटता है इसमें से iron part ओके देन हमारा Billy Verden Billy Verden भी कई textbook में लिखा हुआ है और Will Burden भी लिखा हुआ है Billy Verden नाम का जो compound है वो बाहर निकलाता है ठीक है 80% जो 80% जो हमारा iron है 80% जो हमारा iron है RBC के breakdown के बाद it is recycled और we can say reused by the body दवारा फिर दवारा फिर एक बार फिर RBC बनाने में नए RBC बनाने में ये iron जो है वो use कर लिया जाता है 80% यही वो secret है कि क्यों हमारे जो below poverty line हमारी community है लोग हैं under developed countries में उनका HB कम होने के बाब जूद भी वो survive कर जाते हैं क्योंकि जो जितने भी RBC तूट रहे हैं उसमें से maximum 80% iron जो है वो reabsorb हो जाता है ठीक है और जो हमारा will burden है ये क्या है ये completely reduce कर दिया जाता है in the yellow pigment yellow pigment के रूप में completely इसको body reduce कर देती है इस yellow pigment को बोलते हैं bilirubin ठीक है जो की stool को जो हमारी stool है उसको yellow color भी provide कर रहे है ठीक है stercobilin जो है compound है bilirubin तो bilirubin जो है बन रही है और plasma जो है हमारी globalin ठीक है के साथ bound होके plasma globalin के साथ bound होके liver के बास जाती है और liver में liver में इस जो हमारी fat soluble है यह जो हमारी bilirubin है यह fat soluble होती है ठीक है जी fat soluble होती है जिसको हमारा liver क्या करता है water soluble water soluble form में simple form में convert कर देता है हमारा जो liver है वो इसको simple form में convert कर देता है और यह किसका part बन जाती है यह ultimately हमारे बाइल का बाइल का पिगमेंट का पार्ट बन जाती है तो इस तरह हमने देखा कि 120 डेज पास होने के बाद जो आर वीची की मेंब्रेंज हैं जो इसके अंदर हिमोग्लोबिन पार्ट है मैंब्रेंज फ्रिजायल होने के कारण दो हिस्सकों में तूट जाता है iron part 80% iron is used by the body and bill burden compound जो है वो ultimately liver के द्वारा किस में convert कर दिया जाता है जी ultimately liver द्वारा water soluble compound में जो है वो convert कर दिया जाता है so this is all about the death of the RBC ठीक है all clear any doubt okay class dismiss